हेलो दोस्तों, आज हम आप सभी का मेरे channel learning with Pushpanjali Chaliha में स्वागत है और मैं हूं पुष्पांजलि चालिहा। आज मेरा आवाज़ बैठा हुआ है ले, लेकिन फिर भी मैं क्लास कर रही हूँ। क्लास करने के लिए टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है आजकल, लेकिन आप लोगों के लिए मैं टाइम निकाल के आई हूँ, इसलिए आप लोग मुझे ज़रूर इसी तरह से प्यार देते रहे, इसी तरह से कमेंट करते रहे। अच्छा लगता है कि आप लोगों को मेरा मेरे वीडियोस से वीडियोस पसंद आ रहे हैं और भी कमेंट मुझे कीजिए ताकि मुझे और भी पता चले। <clears throat> तो चलिए, ये क्लास सिक्स की हिंदी के बुक से ली हुई है, एक एकांकी ना, नाटक है aise aise. पढ़ने का मेरा अभिप्राय यह है कि आप लोग सभी लोग अच्छे से रीडिंग करना सीख जाए, अच्छे से वर्ड्स को पहचान जाए, मीनिंग समझ जाए और प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सटीक हो। प्रोनाउंसिएशन सटीक होने से आपका डिक्टेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, मीन स्पेलिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो हाथ में एक पेंसिल ले लीजिए, जितने भी हार्ड वर्ड आते हैं जो कि आपको प्रोनाउंसिएशन करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है उसे आप अंडरलाइन कीजिए, दो तीन बार लिखिए और मुंह से बोलिए तो आपको ज़रूर आ जाएगी। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। पात्र परिचय। इस एकांकी में कौन कौन से पात्र हैं? मोहन एक विद्यार्थी है, दीनानाथ एक पड़ोसी है, माँ मोहन की माँ है, पिता मोहन के पिता हैं, मास्टर मोहन के मास्टर जी हैं। अगर आप लोग इस नाटक को करना चाहते हैं तो आप लोगों को एक दो तीन चार पाँच, पाँच व्यक्ति मीन्स पांच बच्चे अगर हो तो अच्छे से इस नाटक को कर सकते हैं। वैद्य जी, डॉक्टर तथा एक पड़ोसिन। सड़क के किनारे एक सुंदर फ्लैट में बैठक का दृश्य। स्टेज को इस तरह से सजाया गया था, ऐसा लग रहा, जो भी दर्शक है उन्हें ऐसा लग रहा था कि सड़क के किनारे एक सुंदर फ्लैट में बैठक का एक दृश्य दिखाया गया था। आप लोगों ने अगर स्टेज में नाटक देखी होगी तो आपको स्टेज कैसे सजाया जाता है इसके बारे में अंदाजा होगा। उसका एक दरवाजा सड़क वाले बरामदे में खुलता है। उस फ्लैट का एक दरवाजा जिस तरफ सड़क है उस तरफ खुलता है, दूसरा अंदर के कमरे में, तीसरा रसोई घर में। तो तीन दरवाजे हैं जो कि हमें स्टेज में दिख रहा है। एक रास्ते के साइड में, सड़क के सड़क वाले साइड में खुलता है, दूसरा बरामदे के साइड में और अंदर कमरे की तरफ, तीसरा जो है वो रसोई घर में खुलता है। अलमारियों में पुस्तकें लगी है, एक और रेडियो का सेट है। अलमारी एक दिख रहा है, उसमें किताबें हैं और एक रेडियो का सेट भी है। दो और दो छोटे तख्त हैं जिस जिन पर गलीचे बिछे हैं। दो बिस्तर है काट के और उसमें गलीचे बिछे हुए हैं, मीन्स दरी बिछी हुई है। बीच में कुर्सियां हैं।
<clears throat> कुछ चेयर्स है बीच में, कुर्सियां यानी कि चेयर्स। एक छोटी मेज भी है, एक टेबल है, मेज यानी कि टेबल, उस पर फोन रखा है। उस पर क्या रखा है? फोन रखा है। पर्दा उठने पर मोहन एक तख्त पर लेटा है, एक बिस्तर पर लेटा हुआ है। आठ नौ वर्ष के लगभग उम्र होगी उसकी, आप लोगों के जितने ही मोहन की उम्र होगी। तीसरी क्लास में पढ़ता है। इस समय बड़ा बेचैन जान पड़ता है। वो तख्त पर लेटा हुआ बच्चा बहुत ही बेचैन दिख रहा था, किसी उलझन में फंसा हुआ जैसा लग रहा था। बार बार पेट को पकड़ता है। उसके माता पिता पास बैठे हैं। तो वो मोहन जो है वो अपने पेट को पकड़ रहा था और उसके माता पिता भी उसके पास ही बैठे हैं। तब माँ कहती है पुचकार कर प्यार से, ना ना ऐसे मत कर, अभी ठीक हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाया है, ले तब तक सेक ले। चादर हटाकर पेट पेट पर बोतल रखती है। फिर मोहन के पिता की ओर मुड़ती है, इसने कहीं कुछ अंट शंट तो नहीं खा लिया? क्योंकि वो बार बार पेट को पकड़ रहा था तो वो माँ जो है फिर बोल बोलती है कि ना ना ऐसे मत रो, रोने से क्या होगा, पेट का दर्द ज़्यादा हो जाएगा, अभी ठीक हो जाएगा, डॉक्टर को अभी बुलाया है, तब तक तुम सेक ले लो। बॉटल पर गर्म पानी डालकर उसे पेट पर रख कर सेक दे रही है। और माँ अपने माँ और पिता से कह रही है कि इसने कुछ उल्टा सुल्टा तो नहीं खा लिया, अंट शंट यानी कि उल्टा फुल्टा कुछ ऐसे खराब चीजें तो नहीं खा ली बाहर। <clears throat> पिता, कहा कुछ भी तो नहीं, सिर्फ एक केला और एक संतरा खाया था। अरे यह तो दफ्तर से चलने तक कूदता फिर रहा था। बस अड्डे पर आकर यकायक बोला, पिताजी मेरे पेट में तो कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। तब पिताजी उसे उस दिन स्कूल से लेने गए थे, तो स्कूल से लेकर दफ्तर तक आए, दफ्तर से फिर अपनी छुट्टी के बाद घर लेकर आए बच्चे को। तो जब तक दफ्तर पहुंचा तब तक तो वो ठीक था। हाँ, एक केला और एक संतरा खाया था, बनाना एंड ऑरेंज, ठीक है। बस अड्डे पर पहुंचा तो अचानक उसने बोल दिया कि उसके पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। माँ कैसे? माँ ने पूछा कैसे? पिता बस ऐसे ऐसे करता रहा। पिता पेट को पकड़ते हुए ऐसे ऐसे करता रहा, दिखा रहे हैं एक्शन में। मैंने कहा अरे गड़गड़ होती है तो बोला नहीं। फिर पूछा चाकू सा चुभता है? तो जवाब दिया नहीं। गोला सा फूटता है? तो बोला नहीं। जो पूछा उसका जवाब नहीं, बस एक ही रट लगा लगा लगाता रहा, कुछ ऐसे ऐसे होता है। पिता बोला कि मैं उसे पूछ रहा हूँ कि ऐसे ऐसे क्या होता है, क्या पेट में गड़गड़ हो रही है? तो मोहन बोलता है नहीं। क्या पेट में चाकू सा चुभ रहा है? तो वो बोलता है कि नहीं। क्या पेट में गोला सा फूटता है? गोला सा कब फूटता है? जब पेट में गैस हो जाती है या खाली पेट हो जाता है। तो वो बोलता है नहीं।
जो पूछा उसका जवाब नहीं में आ रहा था। वो तो बस बोल रहा था कि ऐसे ऐसे होता है। अब ऐसे ऐसे मतलब कैसे, ये नहीं पता चल रहा था। तब माँ कहती है हंसकर, हंसी की हंसी, दुख का दुख, यह ऐसे ऐसे क्या होता है? हंसी तो आती है जब ऐसे ऐसे बोलेंगे। तो मम्मी भी पूछ रही है कि ये ऐसे ऐसे क्या होता है, कोई नई बीमारी तो नहीं? बेचारे का मुंह कैसे उतर गया है, हवाइयां उड़ रही है, अरे मेरे बेटे का तो मुंह उतर गया है बिल्कुल। पिता, अजी एकदम सफेद पड़ गया था, खड़ा नहीं रहा, रहा गया, बस में भी नाचता रहा, मेरे पेट में ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है। तो पिताजी बोलते नहीं वो तो एकदम सफेद पड़ गया था, लग रहा था कि हाँ कुछ तो तकलीफ है, और वो बस में एक जगह बैठा नहीं था बल्कि कूद रहा था कि मेरे पेट में ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे ऐसे हो रहा है। तब मो-, मोहन कहता है जोर से कराह कर, माँ ओ माँ। वो मोहन कहता है माँ ना ना बे, मेरे बेटे मेरे लाल ऐसे नहीं, अजी जरा देखना डॉक्टर क्यों नहीं आया, इसे तो कुछ ज्यादा ही तकलीफ जान पड़ती है, यह ऐसे ऐसे तो कोई बड़ी खराब बीमारी है, देखो ना कैसे लौट रहा है, जरा भी कल नहीं पड़ती, चूरन पिपरमेंट सब दे चुकी हूँ, वैद्य जी आ जाते। मीन्स ऐसे ऐसे तो लगता है बहुत तकलीफ दे रही है। वैद्य बोला गया है मीन्स डॉक्टर जब नहीं थे, एमबीबीएस पढ़े लिखे, तो वैद्य जी हुआ करते थे गांव में। तो वैद्य जी पता नहीं कब तक आएंगे, इसकी बीमारी तो बहुत बड़ी बीमारी लग रही है, देखिए इसका चेहरा। तभी फोन की घंटी बजती है, मोहन के पिता उठाते हैं। फोन की घंटी बजते ही मोहन के पिता बात कर रहे हैं। तब पिताजी बात करते हैं, यह फोर थ्री थ्री टू है। जी जी हाँ बोल रहा हूँ। कौन, डॉक्टर साहब? जी हाँ, मोहन के पेट में दर्द है। जी नहीं, खाया तो कुछ नहीं। इस तरह से मीन्स फोन में बात कर रहे हैं। जी जी हाँ हाँ, ये इसी यही नंबर से मैं बोल रहा हूँ, मेरे बेटे के पेट में दर्द है। नहीं, उसने कुछ उल्टा सीधा, शायद उस साइड से जो भी बात कही जा रही है उसमें डॉट डॉट डाला गया है, तो पूछ रहे होंगे कि उसने कुछ उल्टा सीधा तो नहीं खा लिया। तो उसके पापा बोल रहे हैं कि नहीं नहीं, उसने कुछ ऐसा तो नहीं खाया, बस यही कह रहा है, बस जी नहीं गिरा भी नहीं, ऐसे ऐसे होता है, बस यही कह रहा है कि वो गिरा भी नहीं है, कुछ उल्टा सुल्टा खाया भी नहीं है, मगर उसके पेट में ऐसे ऐसे हो रहा है। बस जी ऐसे ऐसे होता है, बस जी ऐसे ऐसे, यह ऐसे ऐसे क्या भला है, कुछ समझ में नहीं आता। जी जी हाँ, चेहरा एकदम सफेद हो रहा है, नाचा नाचता फिरता है। जी नहीं, दस्त तो नहीं आया। जी हाँ, पेशाब तो आया था। जी नहीं, रंग तो नहीं देखा। अरे पेशाब किस रंग की है ये पूछ रहे हैं वैद्य जी, तो बोला कि नहीं हमने रंग तो नहीं देखा।
आप कहे तो अब देख लेंगे। अच्छा जी, ज़रा जल्दी आइए। अच्छा जी, बड़ी कृपा है। फोन का चौंगा रख देते हैं। डॉक्टर साहब चल दिए हैं, पाँच मिनट में आ जाते हैं। फोन रखने के बाद मोहन की माँ से मोहन के पिता कहते हैं कि अभी डॉक्टर साहब निकल गए हैं, पाँच मिनट में पहुंचने वाले हैं। पड़ोस के लाला दीनानाथ का प्रवेश। मोहन जोर से कराहता है। अभी किसी पड़ोसी का उनके घर में प्रवेश हुआ, प्रवेश यानी कि एंटर, और उसी समय मोहन बहुत जोर से कराहता है, आ इस तरह से। मोहन कहता है, माँ, ओ माँ, ओ उल्टी आती है। उठकर नीचे झुकता है, माँ सिर पकड़ती है। मोहन तीन चार बार ओ ओ ऐसे करता है, थूकता है, फिर लेट जाता है। हाय हाय। मोहन को लगा कि उसे उल्टी आ रही है। उसने उल्टी करने की कोशिश की, उसकी माँ उसे पकड़ती है, लेकिन वो थूक कर फिर लेट जाता है, उसे उल्टी नहीं हुई। फिर माँ कमर सहलाती हुई, क्या हो रहा है? बेटे की कमर को सहलाते हुए कहती कि क्या हो रहा है तुम्हें? दोपहर को भला चंगा था, अरे दोपहर तक तो तुम ठीक थे, कुछ समझ में नहीं आता कैसा पड़ा है, नहीं तो मोहन भला कब पड़ने वाला है, हर वक्त घर को सिर पर उठाए रखता है। कैसा पड़ा है यानी कि कैसे लेटे हुआ है, वैसे तो मोहन कभी लेटा लेटता ही नहीं, बस शैतानी करता रहता है, घूमता रहता है घर में, तो माँ भी चिंतित हो रही है। अब जो पड़ोसी है दीनानाथ, वो कहते हैं, अजी घर क्या पड़ोस को भी गुलजार किए जा रहता है, मीन्स पड़ोस को भी तो बिल्कुल गुलजार, यानी कि जैसे फूल खिलता है तो गुलजार मीन्स खिला खिला हो जाता है पड़ोस भी उसके दौड़ने कूदने से। इसे छेड़, उसे पछाड़, इसके मुक्का, उसके थप्पड़, यहाँ वहाँ हर कहीं मोहन ही मोहन। मोहन इतना शैतान है, किसी को छेड़ आता है, किसी को पीछे से एक ऐसे ही मुक्का मार देता है, किसी को थप्पड़। जहां देखो वहां सभी मोहन ये मत कर, मोहन ये क्या कर दिया, इसी तरह की आवाजें आती है। पिता, बड़ा नटखट है मेरा बेटा। पिताजी कहते हैं मेरा बेटा बहुत नटखट है। माँ, पर अब तो बेचारा कैसा थक गया है, मुझे तो डर है कि कल स्कूल कैसे जाएगा। अब माँ डर रही है कि अरे इतना नटखट बेटा वो पड़ा हुआ है बिस्तर पर, कल स्कूल नहीं जा पाएगा क्या? तब दीनानाथ जी जो पड़ोसी है वो कहते हैं, जी हाँ, कुछ बड़ी तकलीफ है तभी तो पड़ा। अच्छा, इसे कुछ तो तकलीफ है इसीलिए तो पड़ा हुआ है। मामूली तकलीफ को तो यह कुछ समझता नहीं, पर कोई डर नहीं, मैं वैद्य जी से कह आया हूँ, वे आ ही रहे हैं, ठीक कर देंगे।
पड़ोसी कहते हैं कि हाँ मामूली चोट दर्द को तो वो बिल्कुल तकलीफ मानता ही नहीं, मैं वैद्य जी से कह कह आया हूँ कि वो जल्दी आ जाए, वो उस, उनके आने पर ठीक हो जाएगा। तब मोहन फिर तेजी से कराकर अरे ओह इस तरह से बोलता है। माँ घबरा कर क्या है बेटा, क्या हुआ? मोहन रुआसा सा चेहरा, बड़े जोर से ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे। वो कब से ऐसे ऐसे किया जा रहा था, अब रोने भी लगा है। तब माँ, ऐसे कैसे बेटे, ऐसे क्या होता है, कुछ तो बोलो, मीन्स दर्द हो रहा है, कुछ तो बोलो ना, ऐसे ऐसे बोलने से कैसे पता चलेगा। तब मोहन ऐसे ऐसे पेट दबाता है। वैद्य जी का प्रवेश, तभी वैद्य जी पहुंचते हैं, एंटर होती है स्टेज में। वैद्य जी, कहाँ है मोहन? मैंने कहा जय राम जी की। तो वैद्य जी जो है दरवाजे से ही पूछते हैं कि मोहन कहाँ है, फिर बड़ों को जय राम जी की कहते हैं। कहो बेटा, खेलने से जी भर गया क्या? अरे क्या हुआ तुम्हें, और खेलने का मन नहीं है क्या? कोई धमा चौकड़ी करने को नहीं बची है क्या? कोई धमाल करने के लिए कुछ बात बची नहीं थी क्या तुम्हें? वैद्य जी को लग रहा है कि ये एक्टिंग कर रहा होगा। सब उठकर हाथ जोड़ते हैं। वैद्य जी मोहन के पास कुर्सी पर बैठ जाते हैं और वैद्य जी आकर कुर्सी पर बैठ जाते हैं मोहन के पास। फिर पिताजी कहते हैं, वैद्य जी शाम तक ठीक था, दफ्तर से चलते वक्त रास्ते में एकदम बोला मेरे पेट में दर्द होता है, ऐसे ऐसे होता है, समझ नहीं आता ये कैसा दर्द है। तब वैद्य जी कहते हैं, अभी बता देता हूँ, असल में बच्चा है, समझा नहीं पाता है। हाँ, बच्चा समझा नहीं पाता है। नाड़ी दबाकर वात का प्रकोप है, वात यानी कि वायु, ठीक है, हवा, पेट में हवा भर गया है। मैंने कहा बेटा जीभ तो दिखाओ। नाड़ी दबाकर यानी कि हाथ में जो हमें पल्स रेट ऐसे दबाने से पता चलता है ना, उसे दबा के देखा तो अरे गैस है इसके पेट में। बेटा जीभ तो दिखा। फिर वैद्य जी ने उसका जीभ देखा। मोहन जीभ निकालता है, कब्ज है। अच्छा, उसने उसका पेट साफ नहीं हुआ, पेट साफ नहीं हुआ। पेट टटोल कर, हम्म, पेट साफ नहीं है, मल रुक जाने से वायु बढ़ गई है। क्यों बेटा? हाथ की उंगलियों को फैलाकर फिर सिकोड़ते हैं, ऐसे ऐसे होता है। तो वैद्य जी को पता चल गया कि उसका पेट साफ नहीं हुआ, उसे कब्ज हुआ हुआ है, तो इसीलिए ऐसे ऐसे हो रहा है। तब मोहन कराह कर, जी हाँ, ओह, पेट साफ नहीं होने से भी बहुत तकलीफ होती है, इसलिए हमें रफेश वाली खाना खाना चाहिए, जिस पर, खूब सब्जियों को खाना चाहिए, ना कि मैगी नूडल्स खानी चाहिए। मीन्स हमें ऐसे खाना खाना चाहिए जो कि मम्मी बना के दे, धोकर साफ सुथरा के साथ जो बना के दे वो खानी चाहिए। और सब्जियां बहुत ज़रूरी है पेट साफ करने के लिए, क्योंकि उसमें रफेज होती है जो कि हमें हमारी पेट साफ करने में मदद करती है।
तब वैद्य जी कहते हैं, हर्ष से उछल कर मैंने कहा ना मैं समझ गया। वो उछल कर कहते हैं बहुत खुशी से, अभी पुड़िया भेजता हूँ, मामूली बात है, पर यही मामूली बात कभी कभी बड़ों बड़ों को छका देती है, समझने की बात है। मैंने कहा आओ जी दीनानाथ जी, आप ही पुड़िया ले लो। मोहन की माँ से आधे आधे घंटे बाद गर्म पानी से देनी है। जो पुड़िया दिया गया है उसे आधे घंटे के बाद गर्म पानी में मिलाकर इसे देनी है, पिलानी है। दो तीन दस्त होंगे बस, फिर ऐसे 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 भागेगा जैसे गधे के सिर से सिंग। तो मीन्स उसका पेट साफ हो जाएगा इन पूड़ी पुड़ियों को खाने के बाद। वैद्य जी द्वार की ओर बढ़ते हैं। मोहन के पिता पाँच का नोट निकालते हैं, पाँच रुपए का नोट निकालते हैं वैद्य जी को देने के लिए। पिता, वैद्य जी यह आपकी भेंट, नोट देते हुए कहते हैं कि आपकी भेंट। वैद्य जी नोट लेते हुए, अरे मैंने कहा आप यह क्या करते हैं, आप और हम क्या दो हैं। अंदर के दरवाजे से जाते हैं, तभी डॉक्टर प्रवेश करते हैं। तो अ, पैसे लेने से इनकार कर रहे थे, क्या ये नोट दे रहे हैं, हम दोनों तो एक ही हैं, कोई बात नहीं। फिर डॉक्टर साहब आते हैं, हेलो मोहन, क्या बात है, ऐसे ऐसे क्या कर लिया। माँ और पिताजी फिर उठते हैं, मोहन कराहता है, डॉक्टर पास बैठते हैं। वैद्य जी जो हैं वे गांव के डॉक्टर हैं और डॉक्टर जो हैं वो सरकारी डॉक्टर हैं। अब डॉक्टर आप पहुंचते हैं, अब डॉक्टर मोहन से बात करते हैं कि क्या बात है, ऐसे ऐसे क्या हो रहा है आपको। फिर पिताजी कहते हैं डॉक्टर साहब आपको समझ में नहीं आता। डॉक्टर पेट दबाने लगते हैं, अभी देखता हूँ, जीभ तो दिखाओ बेटा। मोहन जीभ निकालता है, हम्म तो मिस्टर आपके पेट में कैसे होता है, ऐसे ऐसे। मोहन बोलता नहीं, कराहता है। मोहन कुछ बोल नहीं पाता है, उसके पेट में तभी भी ऐसे ऐसे हो रहा था, वो कराहने लगता है। माँ, बताओ बेटा, डॉक्टर साहब को समझा दो। माँ मोहन से कहती है कि डॉक्टर साहब को समझा दो आपके पेट में क्या हो रहा है। तब मोहन कहता है कि जी जी ऐसे ऐसे कुछ ऐसे ऐसे होता है, हाथ से बताता है, उंगलियां भींचता है। डॉक्टर तबीयत तो बड़ी खराब है। तब डॉक्टर कहता है अरे इसकी तबीयत तो बहुत खराब है। डॉक्टर सहसा गंभीर होकर, वह तो मैं देख रहा हूँ, चेहरा बताता है इसे काफी दर्द है, असल में कई तरह के दर्द चल पड़े हैं, कॉलिक पेन तो नहीं है और फोड़ा भी नहीं जान पड़ता, बराबर पेट टटोलता रहता है। डॉक्टर पेट को टटोलते हुए देखता है कि कहीं कॉलिक पेन तो नहीं है या फिर फोड़ा वगैरह तो नहीं है। माँ कांप कर, फोड़ा फोड़ा यानी कि फुंसी, ठीक है। डॉक्टर, जी नहीं, वह नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मोहन से, जरा मुंह फिर खोलना, जीभ निकालो। अब जीभ देखते हैं, डॉक्टर को जीभ देखने से और नब्ज के नब्ज को छूने से पता चल जाता है बीमारी क्या है। मोहन जीभ निकालता है, हाँ कब्ज ही लगता है, कुछ बदहजमी भी है। उठते हुए, कोई बात नहीं, दवा भेजता हूँ। पिताजी से डॉक्टर कहते हैं नहीं इसको तो बस बदहजमी है।
तो दवा भेजता हूँ। क्यों ना आप ही चले, उस पिताजी को लेके जाना चाहते हैं। मेरे विचार है कि एक ही खुराक पीने के बाद तबीयत ठीक हो जाएगी। कभी कभी हवा रुक जाती है और फंदा डाल लेती है, बस उसी की ऐंठन है। मीन्स कब्ज होने के कारण जो है हवा रुक गई है और बस उसी का ही ऐंठन है। डॉक्टर ऐंठन मीन्स गांठ। डॉक्टर जाते हैं, मोहन के पिता दस का नोट लिए पीछे पीछे जाते हैं और डॉक्टर साहब को देते हैं। वैद्य जी को पांच का नोट दिया था, अब डॉक्टर को दस का नोट दे रहे हैं। माँ, सेक तो सेक तो दूं डॉक्टर साहब? अच्छा, इसके पेट को मैं सेकूं? डॉक्टर दूर से, हाँ गर्म पानी की बोतल से सेक दीजिए। डॉक्टर जाते हैं, माँ बोतल उठाती है, पड़ोसन आती है, तभी सेक ले देने लग जाती है उसकी माँ। पड़ोसिन, क्यों मोहन की माँ, कैसा है मोहन? वो भी आके पूछती है कि मोहन कैसा है। माँ, आओ जी रामू की काकी, कैसा क्या होता, लोचा लोचा फिरे हैं, जाने वह ऐसे ऐसे दर्द क्या है, लड़के का बुरा हाल कर दिया। तब माँ कहती है कि आओ आओ चाची जी, देखो लड़के को क्या हो गया है, उसका तो बुरा हाल हो गया है। तब पड़ोसन कहती है, ना जी इतनी नई नई बीमारियां निकली है, देख लेना यह भी कोई नया दर्द होगा। राम मारी बीमारियों ने तंग कर दिया, नए नए बुखार निकल आए हैं। वह बात है कि खाना पीना तो रहा नहीं। अच्छा, फिर पड़ोसन कहती है कि देखो आजकल कितनी नई नई बीमारियां निकल आई है, देखना इसका भी कोई नई बीमारी ही हो गया होगा। नए बुखार के नाम भी अलग अलग हो गए हैं और खान पान भी अलग हो गई है, पहले जैसा था वैसा तो आजकल रहा नहीं। तब माँ कहती है, डॉक्टर कहता है कि बदहजमी है, आज तो रोटी भी उनके साथ खा कर गया था, आज तो रोटी खा कर गया था अपने पिता के साथ, वहां भी कुछ नहीं खाया, आजकल तो बिना खाए बीमारी होती है। बाहर से आवाज आती है, मोहन मोहन। फिर मास्टर जी का प्रवेश होता है। अभी मास्टर जी मोहन को बुलाते हुए आते हैं। माँ, ओ मोहन के मास्टर जी हैं, पुकार कर आ जाइए, आ जाइए, इस तरह से पुकारती है। मास्टर, सुना है कि मोहन के पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है, क्यों भाई? पास आकर, हाँ चेहरा तो कुछ उतरा हुआ है। मास्टर जी फिर चेहरा देख के बोलते हैं, हाँ तुम्हारा चेहरा तो उतरा हुआ है। दादा, कल तो स्कूल जाना है, कल तो मोहन को स्कूल जाना है, तुम्हारे बिना तो क्लास में रौनक नहीं रहेगी। क्यों माता जी, आपने क्या खिला दिया था इसे? तब सर पूछते हैं कि आपने क्या खिला दिया था इसे? माँ, खाया तो बेचारे ने कुछ नहीं, नहीं खाया तो कुछ नहीं। मास्टर जी, तब शायद ना खाने का दर्द है, समझ गया, उसी में ऐसे ऐसे होता है। अच्छा, इसने अगर नहीं खाया तो भूख से भी ऐसे ऐसे होता है। तब माँ कहती है, पर मास्टर जी वैद्य और डॉक्टर तो दस्त की दवा दे भेजेंगे। मास्टर जी को बोला कि वैद्य जी आए, डॉक्टर जी आए, वे तो अभी दस्त की दवा यानी कि पेट साफ करने की दवा भेजेंगे।
मास्टर जी, माता जी मोहन की दवा वैद्य और डॉक्टर के पास नहीं है, इसकी ऐसे ऐसे की बीमारी को मैं जानता हूँ, अक्सर मोहन जैसे लड़कों को वह हो जाती है। तो मास्टर जी बोलते हैं कि इसकी बीमारी क्या हुई ये मुझे अच्छे से पता है। तब माँ बोलती है, सच, क्या बीमारी है यह है? मास्टर जी, अभी बताता हूँ मोहन से। अच्छा साहब, दर्द तो दूर हो ही जाएगा, डरो मत। तो मास्टर जी कहते हैं, अच्छा मोहन तुम डरो मत, दर्द तो दूर हो जाएगा, बेशक कल स्कूल मत आना, ठीक है, कल स्कूल की छुट्टी भी कर लेना, पर हाँ एक बात तो बताओ, स्कूल का काम तो पूरा कर लिया है? मोहन चुप रहता है। मास्टर जी को पता चल गया कि इसने स्कूल का काम पूरा नहीं किया होगा तो ऐसे ऐसे का बहाना कर लिया है। तब माँ कहती है, जवाब दो बेटा, मास्टर जी क्या पूछते हैं। जब मोहन चुप हो गया तो माँ माँ कहती है, जवाब दो, तुमने स्कूल का काम किया है या नहीं। तब मास्टर जी कहते हैं, हाँ बोलो बेटा। मोहन कुछ देर फिर मौन रहता है, फिर इनकार में सर हिलाता है, वो मुंह से कुछ नहीं बोलता है बल्कि सर हिलाता है। मोहन जी सब नहीं हुआ, उसका पूरा काम नहीं हुआ है। तब मास्टर जी, हम्म, शायद सवाल रह गए हैं, हाँ कुछ प्रश्न के उत्तर शायद आपने नहीं दिए होंगे। तब मोहन कहता है हाँ। तब मास्टर जी फिर कहते हैं, तो यह बात है, ऐसे ऐसे काम न करने का डर है। माँ चौंक कर, क्या? मोहन सहसा मुंह छिपा लेता है। मास्टर जी को पता चल गया उसने होमवर्क कंप्लीट नहीं किया और ऐसे ऐसे का बहाना कर रहा है ताकि वो स्कूल से छुट्टी कर सके। अब मास्टर जी हंसकर, कुछ नहीं माता जी, मोहन ने महीने भर मौज की, मोहन ने पूरा महीना मस्ती किया, स्कूल का काम रह गया, उसने स्कूल का काम पूरा नहीं किया। आज ख्याल आया, बस डर के मारे पेट में ऐसे ऐसे होने लगा, ऐसे ऐसे। अच्छा उठिए साहब, आपके ऐसे ऐसे की दवा मेरे पास है। तो मास्टर जी ने आके बोला कि आप उठ जाओ, आपके ऐसे ऐसे की दवा तो मेरे पास है, स्कूल से आपको दो दिन की छुट्टी मिलेगी, आपको स्कूल से मैं दो दिन की छुट्टी दिलवाऊंगा, आप हम उसमें काम पूरा करेंगे और आपका ऐसे ऐसे दूर भाग जाएगा। मोहन उसी तरह मुंह छिपाए रहता है। अब उठकर सवाल शुरू कीजिए, उठिए, खाना मिलेगा। अच्छा, तो मास्टर जी को पता है कि उसने सवाल पूरे नहीं करने के वजह से यह सब कुछ किया था, उसे दो दिन की छुट्टी मिलती है ताकि वो स्कूल का काम कंप्लीट कर सके। मोहन उठता है, माँ ठगी सी देखती है, दूसरी ओर से पिता और दीनानाथ दवा लेकर प्रवेश करते हैं। ओ माँ देखती रह जाती है, अरे ये मेरे बेटे ने तो मुझे ही ठग लिया था। अब पिताजी और पड़ोसी जो है वो दवा लेकर प्रवेश होते हैं। तब माँ कहती है, क्यों रे मोहन, तेरे पेट में तो बड़ी दाढ़ी है, हमारी तो जान निकल गई, पंद्रह बीस रुपए खर्च हुए, सो अलग। देखा जी आपने। फिर पिता मोहन से कहते हैं कि तूने तो हमारे पैसे भी खर्च करवा दिए और हमारी तो जान ही निकल गई थी कि तुझे क्या हो गया है।
तब पिताजी चकित होकर, क्या क्या हुआ? माँ, क्या क्या होता? यह ऐसे ऐसे पेट का दर्द नहीं है, स्कूल का काम ना करने का डर है। हैं? पिताजी कहते हैं। दवा की शीशी हाथ से छूटकर फर्श पर गिर पड़ती है। एक क्षण सब थगे से मोहन को देखते हैं, फिर हंस पड़ते हैं। दीनानाथ जी, वाह मोहन वाह। और पिताजी कहते वाह बेटा जी वाह, तुमने तो खूब छकाया। एक अट्ठास के बाद पर्दा गिर जाता है और उसके बाद ये नाटक खत्म हो जाती है और पर्दा गिर जाता है। लेखक है विष्णु प्रभाकर जी। बहुत अच्छा नाटक लिखा है। क्या आप लोगों के साथ भी ऐसे ऐसे होता है? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए ऐसे ऐसे होता है या नहीं। पूरा चैप्टर आप लोगों को कैसा लगा ये भी बताइए। आप लोगों को अभी पढ़ने में थोड़ी इजी रहेगी ये या नहीं ये भी बताइए और कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट करने से मुझे भी पता चल चलता है कि आपको कैसा लग रहा है। सो, धन्यवाद। आज का ये ऐसे ऐसे एकांकी यहीं समाप्त होता है। इसके बाद इसके प्रश्नोत्तर मिल जाए मिल जाएगा आपको तो मेरे साथ इसी तरह से बने रहिए। मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।